पहले हम काटबुड लेंगे, उस पे हम एक बढ़ा सा सर्कल बनाएंगे और इसे काटेंगे कटर से अराम से उसे काटी अब देखी, अंदर से भी छोटा सा सर्कल कट किया है और इसकाद आप फेवे कॉल अच्छे से लगाए और फिर रीबन से फिर राउंड राउंड करकर के हमें उसे पूरा कवर करना है अपने कार्ट बूट को और मैंने इसके लिए औरेंज कलर का रीबन यूज़ किया है देखिए जब तक मैंने पांच पांच राउंड के बाद मैंने कलर रीबन का चेंज किया है और इंज की बाद वाइट यूज़ किया है बीच से आप थोड़ा सा काट बूट पूरा काट ले और उदर फेवे को लगा के चिपका ले ताकि आपका पूरा छत्री की तरह शेप आसके आपका छत्री का अब ये देखिए उसके बाद हम ये वूल वाला धागा लेंगे और उसको हम चार जगह से लगाएंगे ताकि ये पूरा का पूरा स्टेबल हो जाए और अच्छे से हमारा लटकने के लिए तैयार हो जाए छत्री अब ये देखिए फेवे को लगा रहे ताकि हम अपना कु तरफ हमने लेस डाला है और लेस को अच्छे से फेवे को से चिपकाया है उसी तरीके साब पूरा उसे सजा दे और फिर आप एक धागा लेंगे सुई लगा कि फिर उसमें मोतियां डालने लगे इससे हमारा क्या एक तरीके से लटकन का वो हो जाएगा बन जाएगे ऐसा हम उसे अच्छे से करके लगा है यह देखिए पीली मोती सफेद मोती यह समोतियों का यूज किया है उने तो भी देखिए अब अच्छे से लगे अब